सो हेलो दोस्तों, स्वागत है एक और नए वीडियो में। इस वीडियो में बात करने वाले हैं bitcoin के नेक्स्ट मूव के बारे में, साथ ही बताएंगे bitcoin के इस मैसिव पंप के पीछे का जो रीज़न मुझे पता चला है उसके बारे में, और बात करेंगे कुछ अल्ट कॉइन के बारे में जो शॉर्ट टर्म में बुलिश हैं, जिनमें आपको नज़र रखनी चाहिए, और यहाँ पे बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ के बारे में जो आपको जानना जरूरी है। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर लीजिएगा, चैनल पर नए सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे आपको ऐसे वीडियोस देखने को मिलते रहें। हमने आपको एक डेढ़ साल पहले ही यहाँ पे एक डिप बाइंग सीट दे दी थी। अगर आपने उस डिप बाइंग सीट के अकॉर्डिंग कॉइन बाय किए हैं तो बहुत ही बढ़िया आप प्रॉफिट में होंगे। bitcoin का भी लेवल हमने 18,000 का 16,000 डॉलर पे भी आपको बार बार बोला था कि बाय कर लो, मत देखो कि 12,000 डॉलर आएगा या नहीं। आज अगर आप एक साल का यहाँ पे चार्ट देखो तो bitcoin 70% ऊपर आ चुका है। तो देख रहे हो कितना बढ़िया यहाँ पे आपको मौका था, आपको बार बार हमने बोला था। अभी के लाइव में जो कि हमने संडे का लाइव किया था, उस लाइव में भी हमने bitcoin को बोला था क्लियरली अगर 31,500 ब्रेक करेगा तो 36,000 जाने के बिल्कुल चांसेस हैं। और अगर आप यहाँ पे देखो तो कई जगह 36,000 को भी ब्रेक करके bitcoin ऊपर निकल गया। Bybit के फ्यूचर में 36,700 डॉलर गया, Binance में लगभग 36,000 के आसपास तक गया, यहाँ पे 35,280 तक गया, पर Bybit के और यहाँ पे Binance के फ्यूचर में 36,000 के आसपास भी चला गया था। तो हमारा जो टारगेट हमने संडे को दिया था वो अचीव हो गया था। अब यहाँ पे बात करते हैं कि यहाँ पे क्या है जो बड़ी न्यूज़ जिसके कारण इतना बड़ा यहाँ पे पंप आया है। तो देखो, सबसे बड़ा रीज़न जिसे मैं मानता हूँ, पहले अगर आपने देखा होगा आईसीआर का bitcoin etf की न्यूज़ आई, फेक न्यूज़ थी, bitcoin 30,000 डॉलर तक पंप हुआ, पर उसके बाद में वापस से bitcoin नीचे की ओर आया, पर धीरे धीरे वो यहाँ पे कवर अप करता गया। पर यहाँ पे एक और न्यूज़ मार्केट में सर्कुलेट हो गई कि ब्लैक रॉक का जो IBTC के नाम से जो टिकर है स्पॉट bitcoin etf का, वो DTCC की वेबसाइट पे शो कर रहा है। तो इससे एक और बड़ा फोमो आया और bitcoin में इतना मैसिव पंप, लोगों ने ये एक्सपेक्ट किया कि bitcoin का स्पॉट ETF जो है वो अप्रूव हो गया। इसी कारण से मुझे लगता है बहुत तगड़ी बाइंग आई और इतना तगड़ा यहाँ पे पंप आया। हालांकि बाद में इसे रिमूव कर दिया गया, ये भी एक फेक न्यूज़ की तरह ही फेक था। तो इस तरीके से यहाँ पे फेक न्यूज़ फैला के और bitcoin को पंप किया गया है। अभी bitcoin यहाँ पे क्या नेक्स्ट मूव दे सकता है उसके बारे में बात करते हैं। देखो, अभी के टाइम पे अगर देखें तो लोग जो यहाँ पे बुलिश हो गए हैं, लोग यहाँ पे ग्रीडी हो चुके हैं। तो जब ज़्यादा ग्रीड बढ़ती है तो फोमो भी आता है और उस फोमो में कई बार लोग ट्रैप भी होते हैं। तो इससे आपको ट्रैप से बचना है। अभी का टाइम यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है bitcoin के लिए। अभी अगर आप चार्ट में देखोगे तो बुलिश पेनेंट यहाँ पे बन रहा है 34,600 के आसपास का एक इंपॉर्टेंट जोन है जो कि यहाँ पे बड़ा लिक्विडेशन एरिया है। यहाँ पे अगर आप देखो लगभग यहाँ पे 30 मिलियन के आसपास का लिक्विडेशन एरिया है।
यहाँ पे अगर ये ब्रेक कर जाता है तो फिर bitcoin में हम एक बड़ा मूव एक्सपेक्ट करेंगे। फिर हो सकता है हम थर्टी सिक्स थाउजेंड और थर्टी एट थाउजेंड डॉलर तक भी जाएं। और आपको ध्यान होगा जो भी लाइव हमारा देखते हैं, हमने दिसंबर एंड का जो प्रेडिक्शन है ना चालीस हज़ार डॉलर का दिया हुआ है, बोला है चालीस हज़ार डॉलर हमारा प्रेडिक्शन है और वो अक्टूबर में ही आता हुआ लगभग नज़र आ रहा है। तो यहाँ पे पहला जो टारगेट है इंपॉर्टेंट जोन बन जाता है चौंतीस हज़ार छः सौ। अगर वो ब्रेक कर जाता है तो थर्टी सिक्स थाउजेंड से लेके थर्टी एट थाउजेंड तक bitcoin जा सकता है। नीचे की ओर अगर यहाँ पे इंपॉर्टेंट जोन देखें तो ये नीचे की ओर ब्रेकआउट नहीं करना चाहिए, मतलब thirty three thousand nine hundred forty के आसपास में नीचे ब्रेकआउट नहीं करना चाहिए, अदरवाइज हम नीचे की ओर जाएंगे। तो आपको क्या लगता है bitcoin ब्रेकआउट करेगा, थर्टी नाइन थाउजेंड या थर्टी एट थाउजेंड डॉलर तक जाएगा या नहीं? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। मेरे हिसाब से तो पॉसिबिलिटी है क्योंकि फोमो आ रहा है, फियर और यहाँ पे ग्रीड इंडेक्स अगर आप देखोगे तो बहुत ही ज़्यादा ग्रीड है, इसमें भी आपको थोड़ा सा सेफ रहना चाहिए, ठीक है। अब अगर यहाँ पे हम बात करें न्यूज़ की तो देखो न्यूज़ एक बहुत इंपॉर्टेंट आई है Binance की तरफ से। लगभग दो घंटे पहले इनको कुछ टेक्निकल इशू आ रहा था क्रिप्टो विड्रॉल्स में, जिसके कारण इन्होंने यहाँ पे टेम्परेरी से सस्पेंड कर दिया गया था। अब देखो ऐसा किस केस में होता है वो भी आप समझ लो। ऐसा अक्सर तब होता है जब कोई हैकिंग या किसी चीज़ से रिलेटेड यहाँ पे कुछ कांड हो गया हो। तो अभी यहाँ पे ये समझ में नहीं आया कि हैकिंग हुई है या नहीं हुआ है। हालांकि बाद में एक घंटे बाद इन्होंने क्रिप्टो विड्रॉल्स को स्टार्ट कर दिया। अभी आगे चल के पता चलेगा कि ये हुआ है या नहीं हुआ, पर यहाँ पे Binance ने क्लियर किया कि अब यहाँ पे क्रिप्टो विड्रॉल स्टार्ट हो गया है, तो अभी कोई चिंता का विषय नहीं है, अभी विड्रॉल्स चालू हैं। पर मैं कहूँगा कि देखो किसी भी एक्सचेंज में पैसा डालने से पहले ज़रूर अपने आप को सेव कर लो। एक्सचेंज में कब क्या होगा कुछ नहीं पता होगा, बैकग्राउंड में क्या चल रहा है आपको नहीं बताया जाएगा और इस तरीके की चीज़ें इनके तरफ से आती रहेगी, क्योंकि जब लोग यहाँ पे कंप्लेन करते हैं तब ये अपडेट करते हैं और कंप्लेन नहीं करें तो ये अपडेट भी नहीं करें कई बार, ठीक है। तो ये अपडेट थी Binance की तरफ से। साथ ही एक और बड़ी अपडेट नेंसन की तरफ से आई है, जो यहाँ पे एफ टी एक्स और एल्मेडा का जो वॉलेट है वो ट्रैक कर रहे थे। इनकी तरफ से एफ टी एक्स और एल्मेडा की तरफ से 2.2 मिलियन का U S D T, U S D link जो है यहाँ पे भेजा गया है Binance पे। 1 मिलियन के आवे और 2 मिलियन के मेकर, 3.4 मिलियन के इथीरियम यहाँ पे आए हैं। कहाँ पे? इस एड्रेस से Binance के एड्रेस पे। अब ये किस लिए आए होंगे आप सभी को पता ही है। इनको अपने जो लेनदार हैं जिनको इनको पैसे देना है देना है उनको इनको पैसे देने हैं, इसके कारण I think ये सेलिंग करने वाले हैं। link भी अच्छा बढ़ गया है, तो बहुत ही बढ़िया टाइम है इसे सेल करने का। तो ये यहाँ पे सेल कर रहे हैं, यहाँ पे क्लियरली आप देख सकते हैं। These movement on Ethereum were first flag by our smart smart alerts which allow you to get real time updates. तो इनके तरफ से ये रियल टाइम अपडेट आई है, तो थोड़ा सा सेफ रहिएगा, बहुत ज़्यादा ओवर बुलिश मत होइएगा। हो सकता है ये डंप करे, थोड़ा बहुत यहाँ पे क्रैश भी आए, उस क्रैश में जरूर बाय करिएगा। लिक्विडेशन की अगर हम बात करें तो देखो एक बड़ा लिक्विडेशन तो यहाँ पे दिख रहा है, जो कि मैंने आपको बताया थर्टी फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के आसपास में थर्टी मिलियन का है यहाँ पे लिक्विडेशन। उसके बाद में अगर बड़ा लिक्विडेशन अगर आप देखोगे तो लगभग ट्वेंटी एट मिलियन के हैं थर्टी थ्री फाइव हंड्रेड डॉलर पे, और फिर उसके बाद में है यहाँ पे थर्टी मिलियन के थर्टी थ्री थाउजेंड डॉलर पे। तो ये दो लेवल फिर इंपॉर्टेंट रहेंगे, अगर ऊपर नहीं जाता है bitcoin फिर नीचे की ओर लिक्विडेशन ज़्यादा यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब हम बात कर लेते हैं हमारे दो बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉइन के बारे में, जिसमें मैं बुलिश हूँ। उन कॉइन को अगर आपको डिप में बाय करना है अपने रिस्क रिवॉर्ड पे जरूर बाय करिएगा। मुझे ये कॉइन बुलिश लग रहे हैं। सबसे पहला जो कॉइन है वो है ऐप कॉइन, और यहाँ पे अगर आप देखोगे 1.32 डॉलर हो चुका है। डबल बॉटम यहाँ पे अगर आप देखोगे दो बार यहाँ पे बॉटम बनाया, ब्रेकआउट करने की कोशिश किया, यहाँ पे एक बार यहाँ तक गया, फिर वापस से रिवर्सल लिया, फिर अभी यहाँ पे जा रहा है। मार्केट भी बुलिश है, अल्ट कॉइन भी बुलिश हो रहे हैं, तो ऐसे में मुझे लग रहा है ये ब्रेकआउट कर जाएगा और ऊपर की ओर बिल्कुल जाने के चांसेस दिख रहे हैं। 1.33 डॉलर अभी इसका प्राइस चल रहा है, तो 1.30 डॉलर से 1.33 डॉलर के आसपास में इसको डिप में एक्यूमुलेट करो। ऊपर की ओर अप टू 60% यहाँ पे शॉर्ट टर्म में टारगेट मिल सकते हैं। अगर अच्छा पंप आया, बीटीसी थोड़ा स्टेबल रहा चौंतीस हज़ार, चौंतीस हज़ार तीन सौ, चार सौ लेवल के आसपास में, तो ज़रूर अल्ट कॉइन और भागेंगे, 10-20% और गेन यहाँ पे आराम से मिलेगा। तो शॉर्ट टर्म का एक टारगेट आप ये भी रख सकते हो जो कि है 1.71। इसके ऊपर निकलता है तो 2.09 डॉलर होगा, और इसके ऊपर भी जाता है तो 2.87 डॉलर तक या 3 डॉलर तक भी जा सकता है। फिर बड़ा मूव यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो पहला कॉइन है हमारा ऐप कॉइन, जिस पे आपको नज़र रखनी है। दूसरे कॉइन की अगर हम बात करें तो दोस्तों वो है vidt कॉइन। vidt कॉइन बहुत दिनों बाद, लगभग अगर आप देखोगे अगस्त के बाद से अपने साइडवेज रेंज को ब्रेक कर रहा है और बढ़िया ऊपर की ओर जाता हुआ नजर आ रहा है। 0.02160 अभी चल रहा है, तो मैं आपको कहूँगा कि यहाँ पे 2050 के आसपास में थोड़ा बहुत डिप में बाय करना, थोड़ा बहुत अभी ऊपर हो चुका है, थोड़ा नीचे आने दो। लगभग मुझे लगता है 2020 के आसपास में वापस से नीचे की ओर आएगा। एक बार अगर रिवर्सल लेता है तो थोड़ा बहुत यहाँ पे ज़रूर बाय करिएगा। ऑलरेडी बहुत ही ज़्यादा ऑल टाइम लो पे चल रहा है और ये कॉइन जब भी पंप करता है ना, एक बड़ा मैसिव पंप आता है। तो अपसाइड में इसके टारगेट लगभग 85% तक। पहला लेवल ये रहेगा, हो सकता है वीडियो बनते बनते तक ये लेवल अचीव भी हो जाए, तो अगर आपको ऐसा होता है तो यहाँ पे आपको बाय नहीं करना है। दूसरा लेवल रहेगा इसके ऊपर 2812 के आसपास में, तीसरा लेवल लगभग ये रहेगा 3150 और लास्ट लेवल 38170 के करीब रहेगा। तो इस पर भी आपको नज़र रखनी है। अभी ये थोड़ा सा पंप हो रहा है तो इसे मैं कहूँगा अभी अगर आपके बाय करने तक, वीडियो आने तक ये ज़्यादा ऊपर हो जाए तो इसे अवॉइड करिएगा, ऐप कॉइन में फोकस करिएगा, फिर दूसरे कॉइन आपको बताएंगे। अगर रिवर्सल ले लेता है, यहाँ तक आता है 2020 या 2050 तक भी, तो भी आपको यहाँ पे बाय इसे कर लेना है, ठीक है। तो अगर फोमो यहाँ पे आता है, ज़्यादा ऊपर हो जाता है तो इसे अवॉइड करना है, अदरवाइज़ यहाँ पे डिप में बाय करके चलना है। रिस्क रिवॉर्ड अपना यहाँ पे मेंटेन करना है, स्टॉप लॉस जरूर लगाना है। और यही था दोस्तों आज का ये वीडियो। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कर देना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.